नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shak Samvat 1945, Vikram Samvat 2080 आज मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि और दिन बुधवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 29 नवंबर सन 2023। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। मुख्यालय भर्ती जोन अंबाला में आई मल्टीटास्क स्टाफ के पदों पर भर्ती, दसवीं पास करें आवेदन। पंजाब हरियाणा के किसानों का धरना खत्म, गवर्नर से मीटिंग के बाद ऐलान, एमएसपी समेत दूसरी मांगों को पूरा करने का है आश्वासन। H nine N two virus को लेकर हरियाणा में अलर्ट, सांस की बीमारी और निमोनिया मरीजों की मॉनिटरिंग होगी। हरियाणा में अब हर पुलिसकर्मी का तैयार होगा रिपोर्ट कार्ड, बेहतर कार्य करने वाले होंगे सम्मानित, जबकि लापरवाह पुलिसकर्मी पर होगी कार्रवाई। हाईकोर्ट की फटकार के बाद शिक्षा विभाग सख्त, हरियाणा के सभी डीईओ से मांगी स्कूलों की रिपोर्ट। हरियाणा में 28 जनवरी को होगी वेटनरी सर्जन भर्ती का विषय ज्ञान परीक्षा, बताएंगे पूरा शेड्यूल। हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला, अशोक खेमका व संजीव वर्मा की शिकायतों की होगी जांच, एक दूसरे पर लगाए थे आरोप। पंचकुला में खेल महाकुंभ का आगाज हुआ, 30 नवंबर तक चलेगा, 2100 खिलाड़ी ले रहे हैं हिस्सा, 24 खेलों में दिखाएंगे दमखम। दान में मिली जमीन बेच सकेंगे दौलीदार ब्राह्मण, सभी डीसी को ऑर्डर हुए जारी। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने 2022 में परशुराम महाकुंभ में की थी घोषणा। पंचकुला में किसानों का महापड़ाव बहत्तर घंटे बाद समाप्त, किसान नेताओं ने चंडीगढ़ में राज्यपाल को सौंपा मांगों समस्याओं का ज्ञापन। नौ पुलिस में होगी एसपीओ की भर्ती, एक से पंद्रह दिसंबर तक मांगे गए हैं आवेदन, एक्स सर्विसमैन के साथ अन्य को भी मौका। ऑनलाइन फ्रॉड पर अंकुश लगाने की तैयारी में केंद्र सरकार, अब पेमेंट भेजने में होगी चार घंटे की देरी। हरियाणा एसएससी को लगा बड़ा झटका, नौ ग्रुपों की लिखित परीक्षा करवाने के लिए कोर्ट ने नहीं दी अनुमति। हरियाणा में उच्च शिक्षा पर लोन लेने वाली महिलाओं को ब्याज पर मिलेगी सब्सिडी, इन डॉक्यूमेंट्स की होगी आवश्यकता। और उत्तरकाशी टनल से सभी इकतालीस मजदूर निकाले गए, पीएम ने उनसे फोन पर बात की, राज्य सरकार मजदूरों को एक एक लाख रुपए देगी। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में मौसम विशेषज्ञों ने दो दिनों तक धुंध छाने की संभावना जताई है। हरियाणा में अभी मौसम का मिजाज ऐसे ही रहने वाला है। मौसम विभाग का कहना है कि राज्य में आज यानी कि उनतीस नवंबर को भी बादल छाए रहेंगे। रात के तापमान में तीन डिग्री तक गिरावट आने की संभावना जताई है। वहीं तीस नवंबर को एक और पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है, इससे दो दिसंबर तक बादल छाए रहने की उम्मीद है। इससे रात के तापमान में लगातार गिरावट देखने को मिलेगी। इन दिनों का मौसम गेहूं काश्तकारों के लिए अच्छा बना हुआ है। यह मौसम गेहूं की ग्रोथ के लिए काफी अच्छा माना गया है। मौसम विभाग ने आगे बताया कि इसके बाद दो दिसंबर से पांच दिसंबर के दौरान मौसम आमतौर पर खुश्क तथा उत्तरी व उत्तर पश्चिमी हवाएं चलेंगी। पंजाब हरियाणा के किसानों ने धरना खत्म करने का ऐलान कर दिया है। किसान नेताओं ने कहा है कि पंजाब गवर्नर ने मीटिंग में एमएसपी समेत दूसरी मांगों को पूरे करने का आश्वासन दिया है। किसान 26 नवंबर से मोहाली के एयरपोर्ट रोड के पास धरने पर बैठे हुए थे। किसानों की 19 दिसंबर को सीएम भगवंत मान से मीटिंग होने वाली है, उसमें संबंधित विभागों के अफसरों को भी बुलाया जाएगा। वहीं पंचकुला में किसानों ने राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय से मिलने के बाद धरना खत्म करने का ऐलान किया है। ग्यारह दिसंबर को संयुक्त किसान मोर्चा हरियाणा के नेता मीटिंग कर रणनीति तैयार करेंगे। किसानों का कहना है कि वह तब तक इंतजार करेंगे। पंचकुला में किसानों के महापड़ाव के दूसरे दिन किसान नेता राकेश टिकैत पहुंचे थे। टिकैत ने कहा कि केंद्र सरकार हमेशा से ही किसानों की अनदेखी करती आ रही है, जिसको अब कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
चीन के उत्तरी क्षेत्र में तेजी से फैल रहे avian influenza H nine N two virus के तेजी से बढ़ रहे मामलों को लेकर हरियाणा में अलर्ट जारी किया गया है। बच्चों में सांस की बीमारी और निमोनिया के मरीजों की मॉनिटरिंग शुरू हो गई है। साथ ही बच्चों में निमोनिया के मामलों की निगरानी बढ़ाने और कोरोना के समय जारी की गई सभी हिदायतों के पालन करने को कहा गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा अलर्ट जारी करने के बाद हरियाणा सरकार ने भी सभी सीएमओ को अलर्ट रहने के ऑर्डर जारी कर दिए हैं। केंद्र सरकार की गाइडलाइन के बाद प्रदेश भर के सीएमओ को अलर्ट रहने का निर्देश दिया गया है। किसी को भी घबराने की जरूरत नहीं है। अभिभावक अपने बच्चों का ध्यान रखें और लगातार बुखार आने पर तुरंत डॉक्टरों से संपर्क करें। हरियाणा पंजाब हाईकोर्ट की फटकार के बाद शिक्षा विभाग भी सख्त हो गया है। सेकेंडरी शिक्षा महानिदेशक ने हरियाणा के सभी डीईओ को पत्र लिखकर सरकारी स्कूलों की स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। जिला शिक्षा अधिकारियों से उनके जिले में पढ़ने वाले सभी स्कूलों में मिलने वाली मूलभूत सुविधाओं की पूर्ण रिपोर्ट मांगी गई है। उन्होंने पत्र में लिखा कि मूलभूत सुविधाएं जैसे पीने के पानी, शौचालय, बिजली बिल आदि प्रदान करने के लिए राशि अलॉट की गई थी। उच्च न्यायालय में पंद्रह दिसंबर को याचिका पर सुनवाई है, जिसमें सभी स्कूलों द्वारा किए गए निर्माण कार्य व उन पर खर्च की गई राशि की प्रोग्रेस रिपोर्ट के आधार पर स्टेटस रिपोर्ट मांगी गई है। उन्होंने निर्देश दिए कि जल्द से जल्द स्कूलों की स्टेटस रिपोर्ट निदेशालय में भिजवानी है। उच्च न्यायालय द्वारा सख्ती के बाद निदेशालय ने सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को पत्र जारी किए हैं ताकि प्रदेश के सभी स्कूलों की स्टेटस रिपोर्ट कोर्ट में पेश की जा सके। हरियाणा के स्कूल शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने बताया कि सालों पहले दान में मिली धौली की जमीन का मालिकाना हक व बेचने का अधिकार अब ब्राह्मण समाज को मिल गया है। इस संदर्भ में वित्तीय आयुक्त राजस्व एवं अतिरिक्त मुख्य सचिव हरियाणा ने सभी जिला उपायुक्तों को पत्र लिखकर निर्देश जारी कर दिए हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने ग्यारह दिसंबर दो हजार बाईस को करनाल में आयोजित भगवान परशुराम महाकुंभ में लगभग सत्रह सौ एकड़ धौली की जमीन के मालिकाना हक दिलाने की घोषणा की थी। उन्होंने कहा कि प्रदेश ब्राह्मण समाज के हित भाजपा के राज में सुरक्षित है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने ब्राह्मण समाज की अधिकतर मांगों को पूरा कर दिया है। हरियाणा के नूंह जिले में पुलिस विभाग में स्टाफ की कमी को दूर करने के लिए विशेष पुलिस अधिकारियों यानी एसपीओ की भर्ती की जा रही है। सेना एवं अर्धसैनिक बल के सेवानिवृत्त कर्मचारियों के अलावा एचआईएसएफ बटालियन से हटाए गए कर्मचारी व 2004 में हरियाणा सशस्त्र बल से हटाए गए कर्मचारियों को पुलिस में विशेष अधिकारी के तौर पर भर्ती होने का एक मौका दिया गया है। पात्र व्यक्ति इसके लिए एक दिसंबर से लेकर पंद्रह दिसंबर तक कमरा नंबर चार सौ दो जिला निरीक्षक शाखा कार्यालय पुलिस अधीक्षक नूंह में अपना आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के साथ अपने संपूर्ण असल दस्तावेज पेश करना अनिवार्य होगा। एसपी नूंह नरेंद्र बिजानिया ने बताया कि चयनित होने वाले उम्मीदवार को अठारह हजार रूपए प्रति माह वेतन दिया जाएगा। एसपीओ की भर्ती के लिए हरियाणा के किसी भी जिले का रिहायशी सेवानिवृत्त कर्मचारी आवेदन कर सकता है। उन्होंने बताया कि हैवी ड्राइवर, कंप्यूटर ऑपरेटर व अन्य ट्रेड स्पेशलिस्ट को भर्ती में अलग से प्राथमिकता दी जाएगी। मुख्यालय भर्ती जोन अंबाला द्वारा मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं भारतीय डाक के माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख 25 दिसंबर 2023 तय की गई है। इन पदों के लिए आवेदक दसवीं पास होने चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवारों को इन पदों पर आवेदन करने के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है, यानी ये भर्ती फ्री है। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर पच्चीस वर्ष के बीच होनी चाहिए। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन भी है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन जरूर देख लें।
देश भर में अगले साल लोकसभा चुनाव और फिर हरियाणा में विधानसभा चुनाव का बिगुल बजेगा। ऐसे में चुनावी सीजन को देखते हुए प्रदेश के मनोहर सरकार हर वर्ग को लुभाने के लिए कई बड़ी सौगात देने के लिए घोषणा कर रही है। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने आंगनबाड़ी वर्करों के साथ संवाद करते हुए उनके लिए कई सारी सौगातों का ऐलान किया। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने दस वर्ष तक की सेवा वाली आंगनबाड़ी कार्यकर्ता का मानदेय ग्यारह हजार चार सौ एक रूपए से बढ़ाकर बारह हजार पाँच सौ रूपए करने की खुशखबरी दी है। वहीं आंगनबाड़ी हेल्पर का मानदेय छह हजार सात सौ इक्यासी रूपए से बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रूपए कर दिया है। उन्होंने कहा कि अब आंगनबाड़ी कर्मियों को आठ सौ रुपए की बजाय पंद्रह सौ रुपए वर्दी भत्ता दिया जाएगा। वहीं आंगनबाड़ी हेल्पर को अब रिटायरमेंट पर पचास हजार रुपए से बढ़ाकर एक लाख रुपए और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को एक लाख रुपए की बजाय दो लाख रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी। उन्होंने कहा कि पूरे देश में सबसे ज्यादा मानदेय अब हरियाणा में मिल रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सुपरवाइजर की पच्चीस परसेंट पोस्ट आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से ही भरी जाएगी और इसके लिए अगले साल यानी दो हजार चौबीस फरवरी में परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। उन्होंने प्रदेश में गाँव की सरकारी स्कूलों में चार हजार नई बाल वाटिका खोलने की भी घोषणा की। हरियाणा में ग्रुप सी के लगभग बत्तीस हजार पदों पर भर्तियां की जानी है। अभी तक हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी की तरफ से ग्रुप नंबर छप्पन और ग्रुप नंबर सत्तावन की परीक्षा ली गई है। आयोग ने तिरसठ ग्रुप बनाए हैं। ऐसे में शेष ग्रुपों की परीक्षा होने अभी बाकी है। फिलहाल ग्रुप नंबर छप्पन और सत्तावन का मामला कोर्ट में है। अब आयोग चाहता है कि बचे हुए ग्रुपों की परीक्षा लेने के लिए कोर्ट से अनुमति ली जाए। परीक्षार्थी भी लंबे समय से परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं। आयोग को उम्मीद थी कि कोर्ट इन नौ ग्रुपों की लिखित परीक्षा के लिए अनुमति दे देगा, पर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को एक बड़ा झटका लगा है। आपको बता दें कि पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने इन नौ ग्रुपों की लिखित परीक्षा के लिए अनुमति नहीं दी है। एक बार फिर से आयोग और परीक्षार्थियों को निराशा हाथ लगी है। अब इस केस की सुनवाई अगली तारीख को होगी, यानी कि अगली तारीख 19 दिसंबर को रहेगी। ऐसे में 19 दिसंबर को ही पता चल पाएगा कि आयोग को इन नौ ग्रुपों की लिखित परीक्षा के लिए अनुमति मिल पाएगी अथवा नहीं। ऐसे में आप सभी अभ्यर्थियों को 19 दिसंबर तक का इंतजार करना होगा। हरियाणा में तीन सौ तिरासी पदों के विवादित वेटनरी सर्जन भर्ती के लिए हरियाणा लोक सेवा आयोग यानी एचपीएससी ने सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट यानी कि विषय ज्ञान परीक्षा के लिए तारीख का ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि यह परीक्षा 28 जनवरी साल 2024 को होगी। इसके साथ ही आयोग ने भर्ती के लिए सिलेबस और नियम भी जारी कर दिए हैं। परीक्षा में जिन अभ्यर्थियों के पैंतीस फीसदी से कम अंक आएंगे उन्हें इंटरव्यू के लिए आमंत्रित नहीं किया जाएगा। एचपीएससी ने इस बारे में ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया है। नोटिस के अनुसार सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट की परीक्षा कुल एक सौ पचास अंक की होगी। इस परीक्षा के लिए तीन घंटे का समय दिया जाएगा, जिसमें सब्जेक्टिव टाइप सवाल पूछे जाएंगे। लिखित परीक्षा में पैंतीस फीसदी अंक लेने वाले दो गुना अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इसी प्रकार लिखित परीक्षा के सतासी दशमलव पाँच प्रतिशत और इंटरव्यू के बारह दशमलव पाँच प्रतिशत अंकों के आधार पर फाइनल सिलेक्शन लिस्ट बनाई जाएगी। ऑनलाइन पेमेंट फ्रॉड के लगातार बढ़ते मामलों पर अंकुश लगाने के लिए केंद्र सरकार एक नया कदम उठाने की तैयारी कर रही है। इसके तहत सरकार डिजिटल पेमेंट प्रक्रिया में कुछ बदलाव करने पर विचार कर रही है। सरकार ऐसे लोगों के बीच पहली बार होने वाली ट्रांजैक्शन के लिए लगने वाले न्यूनतम समय में बढ़ोतरी करने की तैयारी भी कर रही है। मिली जानकारी के मुताबिक बता दें कि दो यूजर्स के बीच दो हजार रुपए से ज्यादा के सभी डिजिटल पेमेंट ट्रांजैक्शन के लिए टाइम लिमिट चार घंटे सेट हो सकती है। अगर यह प्लान फाइनल होता है तो इमीडिएट पेमेंट सर्विस यानी कि आईएमपीएस व रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट यानी आरटीजीएस।
और यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यानी यूपीआई के जरिए होने वाली डिजिटल पेमेंट इस दायरे में आ सकती है। डिजिटल पेमेंट फ्रॉड पर अंकुश लगाने के लिए इस प्लान में अकाउंट बनने पर न केवल पहले ट्रांजैक्शन में लिमिट और देरी होगी, बल्कि दो ऐसे यूजर्स जिनके बीच पहली बार डिजिटल पेमेंट प्रक्रिया हो रही है, उनके बीच भी दो हजार रुपए से ज्यादा के लेन देन के लिए भी चार घंटे की देरी होगी, चाहे उनकी पुरानी इंडिपेंडेंट ट्रांजैक्शन हिस्ट्री कैसी भी रही हो। हरियाणा में शिक्षा ग्रहण करने वाली महिलाओं के लिए एक और बड़ी खुशखबरी सामने आई है। प्रदेश सरकार ने हायर एजुकेशन शिक्षा के लिए बैंक से लोन लेने वाली महिलाओं को ब्याज पर पाँच परसेंट सब्सिडी देने का बड़ा फैसला लिया है। बैंक यदि नौ दशमलव दो पाँच परसेंट की ब्याज दर पर ऋण देते हैं तो महिलाओं को अपनी जेब से सिर्फ चार दशमलव दो पाँच परसेंट ब्याज देना होगा, जबकि बाकी की पाँच परसेंट राशि का भुगतान महिला विकास निगम भुगतान करेगा। महिलाओं तथा युवतियों को उच्च शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए महिला विकास निगम ने शिक्षा ऋण योजना लागू की है। इस योजना के तहत हरियाणा की मूल निवासी छात्राएं एवं हरियाणा सरकार में कार्यरत सरकारी कर्मियों की बेटियां व पत्नियां पात्र होंगी, जो कि देश या विदेश में कहीं पर भी शिक्षाएं ग्रहण कर रही हों। अगर डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आवेदन प्रपत्र के साथ बैंक का स्वीकृति पत्र, शैक्षणिक संस्था का पत्र, हरियाणा राज्य का स्थायी प्रमाण पत्र, हरियाणा सरकार में कार्यरत कर्मचारियों का पहचान पत्र व परिवार पहचान पत्र तथा आधार कार्ड और बैंक स्टेटमेंट का विवरण अति आवश्यक है। दक्षिण हरियाणा के रेवाड़ी शहर के राव तुलाराम स्टेडियम में 4 से 17 दिसंबर तक सेना भर्ती रैली का आयोजन किया जाएगा। सेना भर्ती कार्यालय चरखी दादरी के निदेशक कर्नल आनंद सांकले ने बताया कि अग्निपथ योजना के तहत सेना में भर्ती के लिए रेवाड़ी सहित महेंद्रगढ़, चरखी दादरी और भिवानी जिले के ऑनलाइन परीक्षा पास अभ्यर्थियों को शारीरिक टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। युवा ज्वाइन इंडियन आर्मी वेबसाइट से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। भर्ती रैली में युवाओं को अग्निवीर बनने के लिए सोलह मीटर या यूं कहें कि एक दशमलव छह किलोमीटर की दौड़ लगानी होगी और कम से कम छह और अधिकतम दस चिन अप करने होंगे। वहीं नौ फीट गड्ढे को पार करना होगा व जिग जैग बैलेंस भी दिखाना होगा। सात साल पहले बिजली निगमों के चेयरमैन रहते हुए कर्मचारियों की जवाबदेही तय करने के लिए रिपोर्ट कार्ड तैयार करने की योजना को हरियाणा के डीजीपी शत्रुजीत कपूर ने अब पुलिस विभाग में भी लागू कर दिया है। अब पुलिस विभाग में सिपाही से लेकर उच्च स्तर के अधिकारियों का रिपोर्ट कार्ड या यूं कहें कि आकलन कार्ड तैयार होगा। प्रत्येक कार्य को लेकर अधिकारी व कर्मचारी की जवाबदेही तय करते हुए उन्हें अलग से अंक दिए जाएंगे। अंक पुलिसकर्मी की योग्यता, ईमानदारी और अनुशासन के आधार पर दिए जाएंगे। सभी पुलिसकर्मियों के रिपोर्ट कार्ड आवंटित कर दिए गए हैं। इस आकलन प्रपत्र के परिणामों के आधार पर पुलिसकर्मियों की वार्षिक गोपनीय रिपोर्ट या यूं कहें कि एसीआर और स्थानांतरण सहित उनकी कार्य प्रणाली को लेकर कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए जाएंगे। इसके अलावा बेहतर कार्य करने वालों को अवार्ड भी दिए जाएंगे, जबकि नेगेटिव कार्ड वालों पर कार्रवाई होगी। देश में पिछले दो दिन के दौरान हुई बारिश से ठंड बढ़ गई है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बर्फबारी हो रही है। कश्मीर के अनंतनाग में न्यूनतम तापमान एक दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। श्रीनगर में न्यूनतम तापमान तीन दशमलव नौ रहा। आईएमडी ने पहाड़ी राज्यों में एक दिसंबर तक बारिश व बर्फबारी का अलर्ट जारी किया है। इधर दिल्ली में आंधी बारिश के बीच न्यूनतम तापमान चौदह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राजस्थान में न्यूनतम तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस रहा। अगले दो तीन दिन में दिन के तापमान में और चार से आठ डिग्री की गिरावट दर्ज की जा सकती है। उत्तराखंड के बद्रीनाथ में मंगलवार को बर्फबारी दर्ज की गई है, तो वहीं राजस्थान के अजमेर में मंगलवार सुबह घना कोहरा छाया रहा। दिल्ली में खराब मौसम के कारण सोमवार को सोलह फ्लाइट्स को दूसरे शहरों में डाइवर्ट किया गया। इनमें दस फ्लाइट्स को दिल्ली से जयपुर डाइवर्ट किया गया, तो वहीं तीन को लखनऊ, एक को अहमदाबाद और दो को अमृतसर डाइवर्ट करना पड़ा। वहीं हिमाचल प्रदेश के ट्राइबल जिला किन्नौर और लाहौल स्पीति के ऊंची चोटियों पर बीती रात हल्का हिमपात दर्ज किया गया। इससे पहाड़ों पर तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई। एक अन्य खबर पर नजर डालें तो सोना ऑल टाइम हाई पर जा पहुंचा है। दस ग्राम सोने का भाव चार सौ छिहत्तर रुपए महंगा होकर इकसठ हजार नौ सौ तेरह रुपए पर बिका। वहीं चांदी में भी शानदार तेजी दिखाई दी और ये अठारह सौ तैंतालीस रुपए महंगी होकर चौहत्तर हजार आठ सौ नवासी रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर पहुंच गई है। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए पैंतीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ। आज खबरों बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।